How to fix camera hanging problem in any Realme series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे Camera Hanging Problem सॉल्व कर सकते हैं। तो कई बार दोस्तों क्या होता है, हम जब कैमरा को ओपन करते हैं तो कैमरा जो है काफ़ी ज़्यादा लैग कर, लैग कर रहे होते हैं या फिर हैंग कर जाते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको भी ऐसा कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है आपके डिवाइस पे, तो इस वीडियो को देखें, मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा जिसके थ्रू आप Camera Hanging Problem सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं Camera Hanging Problem कैसे सॉल्व किया जा सकते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपका जो कैमरा है वो हैंग करते हैं तो आप अपने डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद रिसेंट बटन पर क्लिक कीजिए और सारे जो एप्लीकेशन है उन सबको क्लोज़ कर दीजिए, ठीक है। सारे एप्लीकेशंस रिसेंट ऐप से क्लोज़ कर दीजिए और उसके बाद रिट्राई करके देखें। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते तो डिवाइस में दोस्तों थोड़ा बहुत जो है फ्री अप स्पेस कर दीजिए, ठीक है। अगर आपके डिवाइस पे काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज जो है वो कंज्यूम हो चुका है ऑलरेडी, तो आप फर्स्टली तो जाके अपना मोबाइल स्टोरेज को जो है क्लीन अप कीजिए। मोबाइल स्टोरेज क्लीन अप करने के बाद दोस्तों थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ऐप मैनेजमेंट पर जाना है। ऐप मैनेजमेंट पर जाके आपको ऐप लिस्ट ओपन कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको कैमरा जो है वो सर्च करना है। तो जैसे ही कैमरा पर जाओगे आपको स्टोरेज ओपन करना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और ओके करते हुए इसका डेटा क्लियर कर देना है। डेटा क्लियर करने के साथ ही साथ दोस्तों आप अपने डिवाइस को रिस्टार्ट करें और चेक करके देखें Camera Hanging Problem सॉल्व हो चुका होगा। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स्ड कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर आपके जो ये प्रॉब्लम है कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद हो रहा है तो उस ऐप को डिलीट ज़रूर करें, ठीक है। साथ ही साथ अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर भी अपडेट जरूर करें। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद जाके दोस्तों आपका जो Camera Hanging Problem है यहाँ पर फिक्स्ड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बाय एनी चांस दोस्तों आपने पूरा सॉल्यूशन करके देखा फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए, ठीक है। फैक्ट्री रीसेट करने से आपका जो डिवाइस है वो पूरा एम्प्टी हो जाएगा और उसके बाद कोई भी हैंगिंग इशू नहीं रहेगा, आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.